नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IndoLogus चैनल पर। अगेन I am here. हमारा नया टॉपिक है Indian National Congress, मतलब कांग्रेस से रिलेटेड जितने भी फैक्ट थे इंपॉर्टेंट वो मैंने यहाँ पर कर लिए हैं कंप्लीट। और, और एक बात आज मैं अभी आपको बता रहा हूँ वो ये कि देखिए हम लोग ना कई बार पढ़ते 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 ना टफ की तरफ चले जाते हैं और इतना टफ वाला पढ़ने लगते हैं कि जो हमारा सिंपल होता है, जिसको पेपर में जो आता है, जो एक्शन पेपर में आता है, क्योंकि जो टेस्ट सीरीज हम लगाते हैं उसमें पेपर क्या होता है ना, टफ होते हैं, क्वेश्चन टफ लगाए जाते हैं ताकि हमारी प्रैक्टिस बनी रहे। पर हमारे को मेन काम क्या करना होता है, जो बेसिक है, जो ज़्यादा टफ नहीं होता, उसको अच्छे से रिवाइज़, मल्टीपल टाइम रिवाइज़ करना होता है, तभी हमारे को पेपर में अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो टफ के साथ साथ इसको साथ साथ रिवाइज़ करते रहो जो मैं करा रहा हूँ आपको। और एक अनाउंसमेंट है मैं करता हूँ लास्ट में, इसको देख लो फिलहाल। पहला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? और ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ अच्छे से ना इनको प्लीज़ रिवाइज़ कर लेना यार, मुझे इसमें कोई लालच नहीं है, पेपर चल रहा है आप लोगों का ग्रुप डी का, अच्छे से इनको रिवाइज़ कर लो बस। ऑप्शन है सी बदरुद्दीन तैयब जी, सब आपको पता भी होगा, तो ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस मत होना, अच्छे से सिर्फ रिवाइज़ करना है। वहाँ पे कई बार ना पेपर में प्रेशर से भी गलत हो जाते हैं। Rahimtulla M Sayani was the second Muslim serve as president after, मतलब कुल मिला के बदरुद्दीन तैयब जी जो थे वो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे, और जो दूसरे थे वो कौन थे हमारे, रहीमतुल्ला एम सयानी। नेक्स्ट हमारा, कांग्रेस द्वारा पहली बार पूर्ण स्वराज की घोषणा कहाँ की गई थी? ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लाहौर अधिवेशन मैंने आपको कई बार बताया है, उन्नीस सौ उनतीस, जवाहरलाल नेहरू इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, रावी नदी के किनारे। आधी रात्रि को ये सब पूरा हमारा प्रोसीजर हुआ था जिसमें पूरी कहानी है। और Indian National Congress on nineteen December nineteen twenty nine passed the historic Purna Swaraj total independence resolution at its Lahore session. वही सारी चीज़ें हैं मैंने आपको बताया था। A public declaration was made on 26 January 2030, a made a day which the Congress party urged Indian celebration Independence Day. कुल मिला के यही है, यहीं से याद रखना है, इसको भूलना नहीं बिल्कुल। दूसरा क्वेश्चन, ये हमारा सॉरी तीसरा क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार, पहली बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम गाया गया? ओके, इंपॉर्टेंट है फैक्ट, प्लीज़ ये मतलब मैं आपको बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन वही है जो प्रीवियस ईयर में आए हैं। ठीक है, प्रीवियस ईयर पे कमांड देखो, कोई भी आपको पेपर क्लियर करना है उसके कुछ रूल्स होते हैं। प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन वो आपको ना मतलब ऑन your tongue ऐसे होने चाहिए टिप के साथ। प्रीवियस ईयर वाले हो गए, उसके साथ साथ आपका टेस्ट सीरीज होती है और मल्टीपल रिवीजन, ये तीन चीज़ जो फॉलो करता है ना कंसिस्टेंटली वो बिल्कुल कर लेता है एग्जाम को। ठीक है, पहली बार वंदे मातरम गीत गाया गया था कब? हमारा ऑप्शन ए कोलकाता 1896। यहाँ पे देख लीजिए कुछ ये एक्स्ट्रा जानकारी है। The president of Kolkata session was Rahimtulla M Sayani, मतलब दूसरे मुस्लिम अध्यक्ष हमारे। वंदे मातरम सॉन्ग यहाँ पे गाया गया था। The song sung was Rabindranath Tagore. और देखो टैगोर की कहानी है, अंग्रेज बेचारे जो थे ना वो जो ठाकुर बोल, ठाकुर बोल नहीं पाते थे, तो उन्होंने ठाकुर को टैगोर बोला, तो तब से इनका नाम फेमस हो गया एज ए टैगोर।
Okay, the song was written by Bankim Chandra Chatterjee. Important fact है, सच बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। कन्फ्यूजन, कन्फ्यूज आ जाओगे जब पढ़ रहे होगे ना, क्वेश्चन आएगा तो तुरंत रविन्द्रनाथ टैगोर देख के टिक और फिर जाएगा गलत। बंकिम चंद्र चटर्जी ने इसको लिखा था, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। अठारह सौ चौहत्तर ईयर भी इंपॉर्टेंट है। The song, the song was published in Bengali novel Anand Math, ठीक है, वो एकदम से मेरी बंगाली बाहर आने को हो जाती है। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? ठीक है, प्रथम महिला अध्यक्ष इंपॉर्टेंट है, आप लोग अगर नहीं है तो अच्छे से रट लो। जो लोग ज़्यादा मतलब कुछ बच्चे एक्सपीरियंस हो गए हैं उनको पता होगा, नहीं है तो जो अभी मतलब नए नए हैं, एक दो साल हुए हैं प्रिपरेशन करते हुए, भूलना नहीं है। अगर भारतीय महिला बोलेंगे तो सरोजिनी नायडू जी हैं, 1925 का कानपुर अधिवेशन। ओके, अगर सिर्फ महिला बोलते हैं तो होंगी हमारी एनी बेसेंट। ठीक है, बिल्कुल नहीं भूलना है, बिल्कुल नहीं भूलना है, मैं सच कह रहा हूँ। ठीक है, मेरा क्वेश्चन गलत हुआ था जब मैं छोटा था, तो अभी मत भूलना। At the Calcutta session of 1917, she established the Home Rule League in 1916 at Madras. Sarojini Naidu, she was the first Indian woman, okay, first Indian woman, President of Indian National Congress in Kanpur session 1925. ये तो मैंने देखा ही नहीं था। ठीक है, next, whom did Sarojini Naidu succeed as president of the National Congress? Next है हमारा, देख लीजिए, B Mahatma Gandhi. Whom did Sarojini Naidu succeed as president of Indian National Congress? समझ ही नहीं आया, ऑप्शन देख लो, इसका आंसर बी है। Mahatma Gandhi was president of Congress during Belgaum adhiveshan. ये इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं पहले बता चुका हूँ आपको। अरे यार इसका मतलब पता है, मजाक कर रहा हूँ। मतलब Sarojini Naidu succeed president Indian National Congress Mahatma Gandhi के द्वारा ही आई थी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से किसने कांग्रेस के ऐतिहासिक लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता की? इंपॉर्टेंट है, कई बार बता चुका हूँ, उन्नीस सौ उनतीस वाला लाहौर अधिवेशन हमारा जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतीस वाला। भारतीय राजनीतिक दल प्रणाली में किस राजनीतिक दल को अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है? ठीक है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, नया मिला था, मैंने आपको एंड कर दिया है। इसका ऑप्शन हमारा आईएनसी, Indian National Congress. कुल मिलाकर के कांग्रेस से पहले जो थे ना, छोटे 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 सब बटे हुए थे, तितर बितर पड़े थे सारे एक तरफ, अलग अलग हुए थे। कांग्रेस जब बनी, एक महाशक्ति मतलब महापार्टी बनकर के आई पूरे देश में, एक मेन पार्टी बनकर के आई, तो सारी छोटी छोटी पार्टियाँ आकर के इसके अंदर जुड़ती चली गई। ठीक है, तो बहत्तर प्रतिनिधि शुरू में थे, बाद में काफ़ी ज़्यादा हो गई, पूरे देश में एक ही पार्टी थी, तो हमारी यही थी Indian National Congress. और प्लीज़ कृपया करके, मैं किसी भी पार्टी के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, इंडियन कांग्रेस की अब सच्चाई ये है कि जो मोस्ट हिस्टोरियन हैं, जो बड़े बड़े इतिहासकार हैं, वो ये कहते हैं कि उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ के जो हमारा टाइम पीरियड था ना, nineteen sixty seven to sixty eight, तो उस समय तक जो ये कांग्रेस बनी थी हमारी, जिसने देश को आज़ाद करवाया था, वो 1967 तक आकर के ऑलमोस्ट फिनिश हो गई थी। फिर इस कांग्रेस का नाम एडॉप्ट किया गया है, वो एक अलग हिस्ट्री है, हम उस पर नहीं जाएंगे, हमें एग्जाम क्लियर करना है। The Congress party was an umbrella party before 1969। It provided voices to the leaders and workers of diverse ideology. कुल मिला के सबको ये मौका दे रही थी। Palmer addressed Congress as umbrella organisation, मतलब हाथ देखने वाले पामर होते हैं वही। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इसका आंसर आपको पता ही है, डब्ल्यू सी बनर्जी थे। इसका आंसर है हमारा। Indian National Congress was formed on twenty eighth December 1885 in Mumbai and Womesh Chandra Banerjee becomes its first president. ये सारे फैक्ट आपको पता है ना, इसलिए मैं बता नहीं रहा हूँ, पुरानी कहानी में बता चुका हूँ कि हमारी अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ पचासी, अठारह सौ पचासी को कांग्रेस की स्थापना हुई थी, ठीक है। Ao Humes के महासचिव बने थे पहले, उसके बाद ये बन Womesh Chandra Banerjee become its president. देखो तुम लोग ना हंसना नहीं बिल्कुल भी, क्या है ना कि मेरे को पढ़ने की बहुत तेज तेज आदत है और बोलने की भी, इसलिए मेरे वर्ड कई बार थोड़े से मिक्स हो जाते हैं, पर I am working on it, मैं सुधार लूँगा धीरे धीरे। गरीबी रेखा की अवधारणा पर चर्चा करने वाला पहला राजनीतिक व्यक्तित्व कौन था? ये गलत लिखा है यहाँ पे, व्यक्तित्व व्यक्ति ही ठीक है, ठीक है। इसका आंसर हमारा देख लो, ऑप्शन डी दादा भाई नौरोजी। और अन ब्रिटिश रूल इन इंडिया, और नहीं अन ब्रिटिश रूल नहीं, एक बुक थी ना उनकी, क्लिक नहीं कर रहा, क्या बुक थी, wealth nation, wealth of nation करके कुछ थी ना उनकी बुक, अभी याद नहीं आ रहा यार, सॉरी। इसको देख लो, मैं आपको बता दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, बस वो क्लिक नहीं कर रहा। एक बार पता है थी, मैं विवेकानंद जी का नाम भूल गया था, <laughs> sorry. Next, Gandhi old man of India इनको बोलते हैं, grand old man, grand old man of India Dadabhai Naoroji in his book poverty and un-British rule in India, एक ये भी बुक है और दूसरी भी है कोई सी। He established sixteen to thirty five per capita per year, इतना कमाता था एक भारतीय, सोलह से पैंतीस रुपये, ठीक है। Gandhi ji father of nation, Raja Rammohan Roy father of Indian nation, मतलब भारतीय पुनर्जागरण के पिता या फिर आधुनिक भारत के पिता भी बोलते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने स्वशासन या स्वराज्य को कांग्रेस का लक्ष्य घोषित किया था? देखो वो थे हमारे जवाहरलाल नेहरू, जिन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में, ये है स्वराज्य या स्वशासन, यहाँ पे एक तरह से ये डोमिनियन स्टेट की बात ही कर रहे थे। पूर्ण स्वराज्य अलग है, स्वशासन अलग है, ठीक है। उन्नीस सौ छः वाला था, कौन सा, उन्नीस सौ छः वाला, उन्नीस सौ छः ईयर याद रखना, इसका आंसर हमारा ऑप्शन है कलकत्ता। कलकत्ता अधिवेशन था उन्नीस सौ छः वाला, उसमें था इन्होंने मतलब कुल मिला के दादा भाई नौरोजी मांग कर रहे थे कि हमें पूर्ण स्वराज्य चाहिए, पूर्ण स्वराज्य कह रहा हूँ सॉरी, स्वशासन चाहिए। उन्नीस सौ सात में कांग्रेस के किस अधिवेशन में उग्रवादियों और नरमपंथियों के बीच विभाजन हुआ? ठीक है, विभाजन तो हमारा सूरत अधिवेशन था उन्नीस सौ सात, पता है जूते चप्पल चले थे इसमें, जब स्पेक्ट्रम पढ़ोगे या है मतलब हाई क्लास वाली जो स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ोगे ना, उसमें जूते चप्पल चल रहे थे, आपस में एक दूसरे को मारने लगे थे लोग, कहते थे बहुत समझदार हैं वैसे। जब सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया तो सीट की पेशकश की गई, ठीक। तो मतलब कुल मिला के किस किसी को की गई थी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये जब आपका अभी जो फर्स्ट पेट हुआ था, पेट मतलब पीटी वाला जो एग्ज़ाम होता है आपका यूपी वाला, उसमें ये वाला क्वेश्चन आया था, ये मैंने वहीं से लिया है, ठीक है। लेकिन उसमें क्वेश्चन ऐसे नहीं था, उसमें क्वेश्चन था कि जब जवाहरलाल सुभाष चंद्र बोस हार गए थे तब इसकी अध्यक्षता किसको दी गई थी, ठीक है। तो उसमें ऑप्शन था पट्टाभी सीतारमैया, जबकि जो कि उनके अपोजिशन में खड़े थे, वो पहले हार गए थे, ठीक है। ये थी पूरी कहानी, ये मतलब मैं बता रहा हूँ झूठ नहीं है कुछ भी। और मैं जो अटक रहा हूँ बीच में या वैसे कुछ, तो इसकी पूरी नॉर्मल छोटी सी कहानी वो यही है कि I am also engaged in my other exams, P C S, Bihar P C S और कुछ एक दो एग्ज़ाम और हैं Upsc वगैरह, ठीक है। तो मेरे पास कुछ वैसे कागज़ वागज़ पर लिखा हुआ नहीं है, सिर्फ माइक है हाथ में और ये वाली पीपीटी है, तो सब माइंड के अंदर से ही आता है ना, तो वो फैक्ट मिसमैच कई बार हो जाते हैं, तो उसके लिए मैं सॉरी बोल रहा हूँ आप लोगों को अभी से, क्योंकि आज मुझे लग रहा है कि एक दो गलती हो गई है। गलती क्या, मैं अटक गया हूँ, गलतियाँ नहीं करता ज़्यादा। ये था आपका पीपीटी यहाँ पे ख़त्म हो गई है, एक बार मैं पीछे देख लूँ, यही थे ना सारी चीज़ें। हाँ, ये आपके क्वेश्चन यहाँ पे ख़त्म। और आप लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट है, वो ये कि मैं आप जिन जिन बच्चों के ग्रुप डी के एग्ज़ाम हैं, जिनके नहीं हैं, सबके लिए है ये इंपॉर्टेंट कि मैं अभी आप लोगों के लिए एक साइंस की वीडियो बनाने जा रहा हूँ। और again I am reciting the same tone कि हमें हार्ड वाला नहीं करना है। uh, पता है क्वेश्चन पेपर में फेल कौन हो जाता है, वो फेल फेल हो जाते हैं। जब पहला पीरियड दिया था Upsc वाला, उसमें ये था कि सर बता रहे थे आशीर्वाद सर के, जो बच्चे जो क्वेश्चन गलत होंगे ना वो मोस्टली सबके होंगे, लेकिन वो ज़रूर ठीक कर देना जो सब ठीक कर रहे हैं। इसका मतलब है कि सिंपल वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, हड़बड़ाहट में वो गलत नहीं होने चाहिए। तो आ, मेरा साइंस का बैकग्राउंड नहीं है, पर पढ़ाई मोस्टली सारी चीज़ें कर रखी हैं बहुत अच्छे से। तो मैं आपको सिर्फ जो बेसिक है दो या तीन वीडियो बनाऊंगा ग्रुप डी वालों के लिए, जिसमें साइंस का अच्छा खासा पोर्शन है हमारे ग्रुप डी के एग्जाम में, उस वीडियो को जरूर कर लेना। ओके, थैंक यू। आज थोड़ी बहुत गलतियों के लिए सॉरी।